सभी का स्वागत है UP academy for civil services में। मैं हूं मानस पांडे और तैयारी आप कर रहे हैं यूपी पीसीएस और roaro की, जिसमें मैं आपको कोई भी सब्जेक्ट शुरू करने से पहले उसकी स्ट्रैटेजी बताता हूं। तो ये एक स्ट्रैटेजी वीडियो है Ancient History की कि अगर आप पीसीएस का एग्जाम देंगे तो आपको ये पता होना चाहिए कि छः से सात प्रश्न आते हैं प्राचीन भारत से। अब वो कौन से छः से सात प्रश्न होते हैं वो यहाँ पे आपको एग्जैक्टली पता चलेगा। दूसरा, अगर आप roaro का एग्जाम देते हैं तो चार से पाँच प्रश्न आते हैं कहाँ के, प्राचीन भारत यानी Ancient History के। तो किसी भी एग्जाम को पढ़ें उसके पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि भैया किस सब्जेक्ट से किस टॉपिक से कितने प्रश्न आएंगे, आएंगे भी कि नहीं आएंगे। और ये पता करने का सबसे अच्छा तरीका होता है, देखिए पिछले सालों के पेपर, पंद्रह बीस सालों के पेपर जब मैंने ध्यान दिए तो मैंने पाया ये छः टॉपिक ऐसे हैं जहाँ से छः प्रश्न पीसीएस में आते ही हैं। roaro में इन छः से पाँच प्रश्न लगभग आते हैं, लेकिन ये कंफर्म है कि इन्हीं छः टॉपिक से आएंगे। ठीक, तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं सिंपली आपको बता रहा हूँ वो स्ट्रैटेजी जिस आधार पर हम लोग चलेंगे। पहले मैं आपको क्लियर बता दूं कि इसकी वीडियो मैंने अब तक नहीं बनाई है Ancient History की, इसके लिए मैं हमेशा जानबूझ के नहीं बनाई है अभी तक, ठीक। इसके लिए मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ लूसेंट को, याद रखिए, चाहे यूपी पीसीएस का एग्जाम हो, चाहे roaro का एग्जाम हो, चाहे यूपी ट्रिपल एस सी का कोई भी एग्जाम हो, Ancient History पढ़ने का सबसे अच्छा तरीका है लूसेंट। बिना किसी दिमाग लगाए हुए Ancient History को लूसेंट के अलावा किसी से मत पढ़िए, ये मेरी सलाह है आपको पढ़ने के लिए। जो बुक मैं बात कर रहा हूँ तो Ancient History को किससे पढ़ेंगे, लूसेंट से पढ़ेंगे, क्योंकि ये सबसे क्रिस्प है, सबसे अच्छा नोट्स उसमें है। तो आपके पास जो बुक होनी चाहिए, और ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ कि निन्यानवे परसेंट तैयारी करने वाले बच्चों के पास ये बुक जरूर होती है, जरूर होना चाहिए, ठीक। ये बिना सोचे समझे मान लीजिए। अब आ जाइए कौन से वो छह टॉपिक हैं। तो आज ये स्ट्रेटेजी वीडियो है, उसके बाद मैं आपको टारगेट दिया करूंगा। तो आपके पास एक लूसेंट बुक होनी चाहिए, नहीं है जनरल सामान्य ज्ञान वाली, चाहे हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो, ये बुक आपके पास आ जाए। अब देखिए सबसे पहला टॉपिक ऐतिहासिक या प्रागैतिहासिक काल, या सिंपली इंग्लिश में बोल देते हैं तो स्टोन एज वाला जो रीजन है, वहां से एक प्रश्न आता है। और प्रश्न आता क्या है, किसी सभ्य बहुत पुराने जितने ये प्रागैतिहासिक काल है उसका किसी स्थल के बारे में, किसी पर्टिकुलर प्लेस के बारे में पूछ लेगा कि आदमी की हड्डियां कहाँ से पाई गई, आदमी के साथ कुत्तों को कहाँ दफनाया जाता था। ये सारी चीज़ें याद रखिएगा, ये सारी चीज़ें एक प्रश्न यहाँ से आता है। कहाँ से, प्रागैतिहासिक काल से, पुराना सबसे एंशिएंट टाइम का। उसके बाद आ जाइए, एक प्रश्न आता है इंडस वैली सिविलाइजेशन से। ये एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से मिनिमम, जैसे एक बार को मैं ये कहूं कि ये हो सकता है ना आए कभी कभार, जैसे जहां पे roaro में चार से पांच क्वेश्चन है वहां पे हो सकता है ये ना आए, लेकिन ये एक प्रश्न फिक्स आएगा। ये क्या है, सिंधु घाटी की सभ्यता। अभी जब आपको मैं कह रहा हूँ एग्जाम में जब ये पेपर आएगा तो आप यही कहेंगे कि यार ये क्या है, यही बात है। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन से एक प्रश्न फिक्स आएगा पीसीएस और roaro में, ठीक। अब आपको इंडस वैली सिविलाइजेशन के लिए कहीं और एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं, यही लूसेंट का पढ़ डालिए, इसी लूसेंट से एग्जाम में आएगा और आपका वो सही हो जाएगा, ठीक है।
चलिए अगला बताता हूँ। देखिए मैं इसलिए अभी कुछ नहीं रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि मैंने खुद का वीडियो बनाया नहीं है अभी तक। भी पढ़िए तो आप इसी से पढ़िए, इसी से सिलेक्शन हो जाएगा। मान लिया मैं वीडियो बनाता हूँ तो उसमें भी मैं 90% इसी कंटेंट उठा रहा हूँ और 90 क्या 50%, 50% मैं पुरानी बुक जैसे रोमिला थापड़ और एक पियर्सन की बुक आती है उसको वहाँ से वो नोट्स बनाऊंगा, ठीक, बना रहा हूँ। इस सब्जेक्ट के बाद कोशिश करूंगा कि इन्वायरमेंट और इन्वायरमेंट के बाद Ancient History पढ़ाऊंगा। यूपी स्पेशल 60% पूरा हो चुका है, 40% बचा हुआ है। चलिए तो अब मैं बताऊं वैदिक और पोस्ट वैदिक, वैदिक सभ्यता, ऋग्वैदिक सभ्यता और पोस्ट ऋग्वैदिक सभ्यता, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। इन दोनों को मिला के एक प्रश्न आएगा दोनों एग्जाम में, ठीक। तो एक प्रश्न किससे हो गया? इंडस वैली सिविलाइजेशन से। एक प्रश्न फिक्स, मतलब 99% कंफर्म समझिए, वैदिक और पोस्ट वैदिक मिला के एक प्रश्न कोई भी आ जाएगा, ठीक। आमतौर पर वैदिक और पोस्ट वैदिक में देवताओं के बारे में पूछता है या कुछ कौन-कौन से सब्जियां उगाई जाती थी, इस टाइप की चीज़ें पूछी जाती हैं। ये हो गया 1 2 3 प्रश्न का। अब जो एक परमानेंट क्वेश्चन है यूपी पीसीएस और roaro का, वो है टॉपिक नंबर 4 से, और सबसे क्रिस्प है। सबसे क्रिस्प का मतलब आपको पता है कि बुद्ध पढ़िए और जैन के बारे में पढ़िए, बुद्धा के बारे में पढ़िए और जैनिज्म के बारे में पढ़िए, कंफर्म आपका एक प्रश्न सही होगा, ठीक। कंफर्म का मतलब 300% आप मान के चलें कि बुद्ध के बारे में आप एक पन्ने का भी मैं नोट्स बाद में चल के तो आपको मैं दिखाऊंगा कि सिर्फ 4 मिनट में बुद्धा का कोई भी प्रश्न आप सही कर सकते हैं और जैन धर्म का, ठीक। ये ट्रिक क्या है, ये पढ़ने का सही तरीका है। बुद्धा के बारे में क्या आएगा, जहाँ जहाँ इनके <clears throat> 4 जगह इनका वो हुआ था, ऐसे ही जैन धर्म में 2 जगह हुआ था जो, अ, मिल सम्मेलन होता है, ऐसे ही इनकी लाइफ के बारे में और कितने भाग में बट गया, ये कंफर्म है कि इतने इनके उपदेश क्या हैं, दोनों के उपदेशों में अंतर क्या है। यूपीएससी तक का याद रखिए, ये एक प्रश्न Ancient History का फिक्स है, चाहे बुद्ध से आएगा या जैन से आएगा, लेकिन आएगा दोनों में से एक का कंफर्म आएगा 300%। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं इसी को हैशटैग लगा कहता हूँ क्योंकि आपको सबसे पहले 2 टॉपिक पढ़ने चाहिए, एक तो इंडस वैली पढ़िए, फिर वैदिक सभ्यता पढ़िए, फिर बुद्धिज्म पढ़िए। ये 3 टॉपिक से 3 प्रश्न पक्का हो गया, कहीं बिना दिमाग लगाए हुए, ठीक। अब अगला जो फिक्स है, या तो मौर्य डायनेस्टी आएगी या गुप्ता डायनेस्टी, इन दोनों में से किसी एक के बारे में एक प्रश्न अक्सर आ जाता है। क्यों? क्योंकि इन दोनों डायनेस्टी में बड़े महान महान राजा थे। मौर्य डायनेस्टी में अशोका था, कंफर्म है उस रेंज में एक प्रश्न आना है, वो नहीं आया तो गुप्ता डायनेस्टी में आएगा। इन लोगों ने बहुत ज़्यादा काम किया भारत में डेवलपमेंट के सिलसिले में, गुप्ता डायनेस्टी ने, ठीक है ना। तो एक प्रश्न यहाँ से आएगा। अब एकदम सेट करके चलिए, अपने माइंड को जब आप मेकअप करेंगे और आपको जब मैं लूसेंट पढ़ने को कह रहा हूँ तो याद रखिए लूसेंट पढ़ते समय सबसे ज़रूरी, जैसे मैंने बोला इंडस वैली, तो आज आप पाँच घंटे का समय लीजिए, ध्यान से सुनिएगा, आज आप भले पाँच घंटे का समय लीजिए इंडस वैली को पढ़ने में, लेकिन आप इंडस वैली गलत ना करेंगे ये गारंटी दीजिए, ठीक। और उसके लिए आपको कुछ और नहीं करना, एक बुक पढ़नी है। और सबसे लास्ट आर्ट एंड कल्चर। देखिए आर्ट एंड कल्चर में क्या आता है, आर्ट एंड कल्चर में आता है स्थापत्य के बारे में, चाहे मुगलों के स्थापत्य के बारे में आ जाए, चाहे पिछले स्थापत्य के बारे में आ जाए। आमतौर पे पिछले समय के स्थापत्य कला, जैसे सातवाहनों में सिक्के के बारे, कांच, कांसे के सिक्के या फिर कहा जाए शीशे के सिक्के किसने चलाए, सोने के सिक्के किसने चलाए, ये सारे, ठीक। ये मूर्ति कहाँ मिली, एलोरा का टेंपल कहाँ है, अजंता एलोरा, ये सारे प्रश्न के तीन प्रश्न आएंगे कहाँ से, आर्ट एंड कल्चर से, वो भी एंशिएंट हिस्ट्री के मोस्ट प्रोबेबली। पहले क्या होता था, मुगलों के बारे में पूछता था, अब लेकिन एग्जाम थोड़ा स्मार्ट हो चुका है, वो प्राचीन भारत के बारे में पूछता है। तो ये हैं इतने इंपॉर्टेंट टॉपिक, इनको आप पढ़ेंगे कैसे? तो ये जो लूसेंट बुक है, बिना सोचे समझे इस बुक को ले आइए। इस बुक को लाने से अगर आपके पास है तो बेस्ट है। आपको day by day topic wise पढ़ना है, कंडीशन यही है। आप ऐसा मत सोचिए कि एक दिन में लूसेंट को पूरा पढ़ डालेंगे, आप सब भूल जाएंगे। लूसेंट की खास बात यही है, आप इसको day by day topic wise पढ़िए। जैसे एक दिन प्रागैतिहासिक का पूरा पढ़ डालिए, दूसरे दिन इंडस वैली पढ़ डालिए।